तो वर्क, पावर और energy, work energy and power आज अपन को कंप्लीट करना है। ध्यान से सुनो, वर्क सबसे पहले पढ़ते हैं, वर्क है ना। नोट्स मैं प्रॉपर आप लोगों को ऑलरेडी दे रखा हूँ, ये पूरा प्रिंट आउट नोट्स दे रखा हूँ, है ना। ऑनलाइन अगर किसी को भी ये नोट्स चाहिए मेरे को व्हाट्सएप कर सकते हैं, और अगर Surajpur के अगर आप हो तो आप आकर के Edu Mansion से फ्री ऑफ कॉस्ट इस नोट्स को ले सकते हैं, ठीक है। चलो, तो मैंने ये पूरा नोट्स दे रखा है, तो मैं नोट्स लिखवाऊंगा नहीं पूरा डेफिनेशन वगैरह, हाँ, लेकिन जो डेरिवेशन है वो भी यहाँ पर कराऊंगा, समझाऊंगा पूरी अच्छे तरीके से, है ना। पूरे फुल कलर्ड नोट्स हैं ये आपके, आप देख सकते हैं। वर्क के बारे में, वर्क, पावर, एनर्जी, ज्ञान की बातें, सारी चीजें, प्रद्युमन वगैरह बना हुआ है, सारी चीजें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। तो ये कॉम्प्लीमेंट्री है आपके लिए। हाँ, बस इसके लिए आपको एक चीज करना पड़ेगा, चैनल को सब्सक्राइब, है ना। आगे बढ़ते हैं। वर्क, अपन जो डे टू डे लाइफ में बात करते हैं ना वर्क की, भैया कार्य की, वो और फिजिक्स का वर्क दोनों क्या है, अलग। वहां पर आप एक ही जगह बैठ के अगर कुछ याद भी कर रहे हो तो भी अपन उसको क्या बोलेंगे, वर्क, कि आप वर्क कर रहे हो। लेकिन फिजिक्स की भाषा में वो वर्क नहीं है। फिजिक्स की भाषा में क्या है वर्क, जब अगर यदि अगर कोई भी ऑब्जेक्ट है, मान लो कोई भी ऑब्जेक्ट है, इस ऑब्जेक्ट पे किसी फोर्स के लगने के बाद उस फोर्स की दिशा में, उस फोर्स की डायरेक्शन में कोई डिस्प्लेसमेंट हो, तभी अपन बोलेंगे कि वर्क डन हुआ है, मतलब वर्क हुआ है। ये बात समझ में आई? वो जो वर्क है जो डे टू डे लाइफ में पढ़ते हो वो अलग। फिजिक्स में वर्क क्या है, यदि किसी धक्के के कारण, फोर्स के कारण, है ना, किसी बल के कारण अगर कोई ऑब्जेक्ट जो है वो आपका डिस्प्लेस कर रहा है, चल रहा है उसी डायरेक्शन में, तो अपन उसको क्या डिफाइन किए हैं, वर्क डन। बात समझ में आया? ये बात समझ में आई? डे टू डे लाइफ वाला वर्क और ये वाला वर्क दोनों काफी ज्यादा अंतर है। तो अपन ने एकदम सिंपली, अगर कोई आपसे पूछे व्हाट इज वर्क डन, तो work done is simply defined as product of, product of force and displacement. क्या डिफाइन किया गया है? Work done is simply defined as product of force and displacement, है ना, अलोंग द सेम लाइन। अगर सेम लाइन में है तो आप डायरेक्ट मल्टीप्लाई करोगे, नहीं है तो निकालोगे। और वो कैसे निकालते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। पूरी ट्रिग्नोमेट्री यूज नहीं करेंगे, ट्रिग्नोमेट्री का एक छोटा सा कॉन्सेप्ट खाली रटा देंगे, है ना। ट्रिग्नोमेट्री पढ़ाएंगे ही नहीं कुछ भी, वैसे तो पढ़ लेनी चाहिए नाइन्थ में पूरी ट्रिग्नोमेट्री, बट ठीक है कोई बात नहीं, है ना। तो छोटा सा जो टॉपिक अपन के काम आने वाला है वो रट लेंगे अपन, ठीक है क्या? इज दैट क्लियर, है ना? चलो, तो अब what is work done? Work done क्या है, बात समझ में आ गई? यदि अगर किसी फोर्स के कारण डिस्प्लेसमेंट हो रहा है तो उन दोनों का जो प्रोडक्ट है that is called work done, that is called work done, ठीक है। अब देखो यहां पर आगे बढ़ते हैं अपन, और आगे अभी अलग अलग डायरेक्शन वाला बाद में देखेंगे ना। ऑब्लिकली अगर फोर्स लग रहा है, ऑब्लिकली मतलब सेम डायरेक्शन नहीं लग रहा, किसी और एंगल पे लग रहा है, तो क्या वर्क डन होगा वो अपन थोड़ा बाद में देखेंगे। अब अपन आते हैं और बात पे। मान लो, है ना, दो लोग हैं, कहाँ है वो लकी दुबे नहीं आया आज?
दुबे जी के पास थोड़ी ताकत ज्यादा होगी ऐसा हम समझ रहे हैं, है ना, और पतला दुबला योगेश, दोनों ही नहीं है। चलो ठीक है, तो अपन ये मान रहे हैं कि भैया यहाँ पर है लकी भाई साहब, है ना, ठीक है, पतला हो गए, अरे यार, ठीक है, ये लकी भाई साहब है ना, और यहाँ पर है योगेश भाई साहब, ठीक है। अब मेरा काम क्या है भाई, मैं क्या चाहता हूं कि भैया ये जो 10 किलो का ऑब्जेक्ट यहाँ पर पड़ा है, है ना, ये मैंने अपने दोनों बच्चों को बोला कि भैया इसको यहां से उठा करके यहां पर ले आओ, यहां से यहां डिस्प्लेस करना है, ठीक है, है ना। अब मैंने क्या बोला भैया कि चलो भैया लकी तुम कोशिश करो इसको वहां से वहां ले जाने की, और ये भाई साहब को बोला कि तुम इसको रोकने की कोशिश करो, रोक पाएगा क्या? पतला दुबला इंसान कहाँ है ना, चलो ठीक है। तो भैया यहाँ योगेश तो फेल हो जाएगा, बात समझ में आई। अब एक बात बताओ, अल्टीमेटली ये ऑब्जेक्ट यहां से यहां पहुंच जाएगा, लकी ने फोर्स लगाया इधर, है ना, और डिस्प्लेसमेंट भी हुआ इधर, वहां तक पहुंचा। इसने भी फोर्स लगाया इधर, कम लगाया होगा फोर्स तभी हार गया ये, ज्यादा फोर्स लगाया होगा लकी ने, इसने लगाया होगा कम, ये फोर्स ऑफ लकी, ये फोर्स ऑफ योगेश, ठीक है। और डिस्प्लेसमेंट तो ऑब्जेक्ट का यहां से यहां हुआ। अब देखो मैं क्या चाह रहा था, मैं चाह रहा था कि भैया ये ऑब्जेक्ट यहां से यहां जाए, गया, तो ये काम किसने किया, लकी ने कि योगेश ने? लकी के फोर्स ने किया। दो फोर्सेस हैं, एक लकी का फोर्स और एक योगेश का फोर्स। तो किसके फोर्स ने ये वर्क डन किया इसको यहां से यहां ले जाने का? लकी ने किया, है ना। तो मतलब भैया इसका जो कार्य है वो काम बनाने वाला काम है, और योगेश का काम कैसा है? बिगाड़ने वाला है कि नहीं? खुद सोचो, अगर यहाँ योगेश नहीं होता तो लकी को कम काम करना पड़ता, कम थकान होती। यस और नो? यस और नो? अगर लकी नहीं, मतलब सॉरी योगेश नहीं होता, लकी नहीं होता तो काम ही नहीं होता, है ना। वैसे तो दोनों ही नहीं है आज, ठीक है। मान लो अगर योगेश नहीं होता तो लकी को कम काम करना पड़ता, खाली इस ऑब्जेक्ट को यहां से वहां ढकेलना पड़ता। अब उसको और ज्यादा काम करना पड़ रहा है क्योंकि कोई काम रोकने वाला भी है, काम बिगाड़ने वाला भी है। कौन? योगेश। तो देखो ये काम बिगाड़ रहा है, तो ये मैं क्या बोलूंगा कि ये कैसा वर्क डन कर रहा है? नेगेटिव। कैसा वर्क डन कर रहा है? नेगेटिव। और ये कैसा वर्क डन कर रहा है? पॉजिटिव। तो अगर आप जिस डायरेक्शन में, जिस दिशा में फोर्स लगा रहे हो, डिस्प्लेसमेंट भी उसी दिशा में हो, तो आप क्या बोलोगे कि सही कार्य हुआ है। बट आप फोर्स लगा रहे हो इधर और ऑब्जेक्ट जा रहा है पीछे, तो कैसा कार्य हुआ है? नेगेटिव, है ना। तो भाई साहब इसका जो वर्क डन है, ये जो काम बिगाड़ने का काम कर रहा है, इसका वर्क डन हो गया नेगेटिव, और ये जो काम बनाने का काम कर रहा है इसका वर्क डन हो गया पॉजिटिव, ठीक है। और एक काम और, मान लो भैया जो कुली है है ना, ऊपर वजन रखे और चल रहे हैं। तो धरती माता के अगर वर्क डन की बात करें, कुछ ज्यादा पास आ गया, अगर धरती माता के वर्क डन की बात करें तो धरती माता का फोर्स कहाँ लग रहा है? अरे कहाँ लग रहा है?
नीचे।
नीचे ही लगेगा। धरती माता तो अपने तरफ खींचती है, आजा, है ना, तो धरती माता का फोर्स लग रहा है नीचे, और ये जा कहाँ रहा है?
नीचे। आगे।
आगे। तो भैया ये धरती माता का फोर्स एम इंटू जी याद, याद है कि नहीं?
हाँ।
और डिस्प्लेसमेंट इधर, दोनों के बीच में कितना एंगल,
डिग्री।
कितना एंगल, दोनों के बीच में 90 डिग्री हुआ।
90 डिग्री।
तो बताओ या क्या इस फोर्स की वजह से कोई वर्क डन हुआ? ये आगे जा रहा है दूसरे फोर्स के कारण, फ्रिक्शनल फोर्स और ये सब, उसका वर्क डन है। क्या इस फोर्स का वर्क डन है इस डिस्प्लेसमेंट में? कुछ भी नहीं। तो इसका वर्क डन कितना? जीरो। ना ना तो आगे बढ़ाने के लिए मदद कर रहा है, ना रोकने के लिए मदद कर रहा है। बात समझ में आई? एमजी जो है ना आगे बढ़ाने के लिए मदद कर रहा है ना रोकने के लिए। तो इस फोर्स का तो वर्क डन क्या है? जीरो। हाँ, आगे डिस्प्लेसमेंट हो रहा है वो दूसरे फोर्स के कारण, ये जो फ्रिक्शनल फोर्स लग रहा है उसके कारण। बात समझ में आई? बात समझ में आई? बात समझ में आई? खा पी के नहीं आए हो क्या स्कूल से डायरेक्ट यहाँ? अच्छा जी, स्कूल ही नहीं था, वेरी गुड। चलो, तो अपन को यहाँ पर इस पूरे कचड़े से तीन बात समझ में आई। क्या? अगर फोर्स और डिस्प्लेसमेंट सेम डायरेक्शन में तो वर्क डन होता है, अगर फोर्स और डिस्प्लेसमेंट अपोजिट डायरेक्शन में तो वर्क डन होता है नेगेटिव, और अगर फोर्स और डिस्प्लेसमेंट 90 डायरेक्शन में तो वर्क डन कितना होता है? Zero. Is that clear? Is that clear? तो अगर फोर्स और डिस्प्लेसमेंट सेम डायरेक्शन में तो वर्क डन पॉजिटिव, अगर फोर्स और डिस्प्लेसमेंट अपोजिट डायरेक्शन में तो नेगेटिव, और अगर फोर्स और डिस्प्लेसमेंट 90 डायरेक्शन में तो वर्क डन जीरो। आगे बढ़ते हैं। अब ये वर्क डन है क्या? अब एक्चुअल में अगर मैं आपको बताऊं, फोर्स भी एक वेक्टर क्वांटिटी है। मैं क्या बताऊं, तुमको पता है फोर्स भी वेक्टर क्वांटिटी है और डिस्प्लेसमेंट वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है। लेकिन इन दोनों का जब मल्टीप्लाई करते हैं तो जो वर्क डन आता है वो क्या आता है? स्केलर क्वांटिटी। क्या आता है भैया? कार्य हुआ। ऐसे नहीं बोलोगे कि इधर इतना कार्य उधर उतना कार्य, कोई डायरेक्शन नहीं है, बस वर्क डन हुआ है ना। तो work done is a scalar quantity, work done is a, quantity. Notes वैसे सारे हैं, लेकिन फिर भी मैं एक बार लिख देता हूं इज्जत से, है ना, सारा चीज। Work done is defined as product of force and displacement of the object in the direction of force, it is SI unit, it is a vector quantity, कब पॉजिटिव कब नेगेटिव, पूरा लिखा हुआ है ए टू जेड चीज। बताओ, पूरा प्रिंट आउट दे दिया हूं, फिर भी पढ़ाई तो होगी नहीं तुम लोगों से। वही कितने लोगों के अभी साइंस में 90 प्लस आ जाएंगे जो एग्जाम में हुए? अरे तो टोटल 100 में ना एग्जाम में मार्क्स मिलता होगा सब मिला के, इंटरनल वगैरह।
Ninety plus.
हाँ पांच कम, अच्छा 80 प्लस, 100 में 80 प्लस, 100 में 80 प्लस, मतलब तुम्हारा 80 में 60 प्लस। किसी काम के नहीं है, सब व्यर्थ है। चलो इधर देखो, आगे देखो, आगे देखो, आगे देखो, आगे देखो, ठीक है। देखो तो सबसे पहले वर्क डन, वर्क डन क्या डिफाइन किया गया है? Defined as product of,
नहीं यार।
product of force and displacement. और डिस्प्लेसमेंट भी कहां? In the direction of force को अपन ने वर्क डन डिफाइन किया है। तो अपन ना सबसे पहला फॉर्मूला पूरा चैप्टर का, work done equal to force into displacement. Is that clear? Is that clear? Very good. Force की एसआई यूनिट, चलो भाई अहो भाग्य हमारे, इनटू डिस्प्लेसमेंट की, ये कौन था मीटर पर सेकंड वाला? न्यूटन इनटू मीटर। और न्यूटन भी क्या है एक्चुअल में? केजी मीटर पर सेकंड स्क्वायर, याद है कराया था पिछले चैप्टर में। KG metre per second square into metre को बेचारे को यहीं पर स्क्वायर कर दूं, कोई बुरा तो नहीं मानेगा। चलो तो इसको नया नाम दे दिया। बार बार ऐसा वर्क डन तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वांटिटी है, यस और नो। बार बार बेचारे की ऐसा यूनिट को बोलेंगे KG metre square per second per second square, अच्छा लगेगा क्या? तो बोला गया कि भैया आज से इसका नाम है डिनोटेड बाय जे। तो ऐसा unit of work done is, ऐसा unit of work done is, ऐसा यूनिट ऑफ वर्क डन is. कल से और थोड़ा एनर्जी ड्रिंक लेके आना ना, या ग्लूकोज पाउडर घोल के बॉटल में लेकर के आना, तो हर दो दो मिनट में तुम्हारी एनर्जी डाउन हो जाती है, है ना। तेज मैं चिल्ला रहा हूं थोड़ा, तो तुम सबकी आवाज मिला के मेरे बराबर होनी चाहिए। चलो ठीक है, तो याद रहेगा। और अगर आपको पूछ दिया जाए वन जूल कितना, तो ऐसे बोल सकते हो one newton into one metre, या फिर one KG metre square per second square is one joule. Is that clear? Is that clear? ऐसा unit of work done is, इसमें भी सोचना पड़ रहा है। ऐसा unit of work done is, and work done is a scalar quantity. Work done, work done is a scalar quantity and it can be positive, negative and zero. अगर सेम डायरेक्शन में तो पॉजिटिव, अपोजिट डायरेक्शन में तो नेगेटिव, परपेंडिकुलर डायरेक्शन में तो zero. Is that clear? Very good. चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले हम आपको कुछ ट्रिग्नोमेट्री का छोटा सा पार्ट बताना चाहते हैं। क्या हमें इजाजत है? नहीं है? I don't give a damn, ठीक है ब्रो, आई डोंट केयर, है ना। आगे इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो। ट्रिग्नोमेट्री सबसे इजी चैप्टर है, पता नहीं क्यों लोगों को सबसे ज्यादा डर लगता है इस चैप्टर में, है ना, टेंथ में। ट्रिग्नोमेट्री मतलब ट्राई एंगल, ट्राई एंगल वाला फिगर कौन सा है? ट्रायंगल। तो एक ट्रायंगल की बात है, वो भी कौन से ट्रायंगल की? Right angle triangle. Right angle triangle में आपने सुना होगा एक हाइपोटेनियस, एक परपेंडिकुलर, एक बेस, सुना है क्या? कौन सा हाइपोटेनियस? सबसे longest side, longest side of a right angle triangle is hypotenuse. Perpendicular कौन सा? और बेस? गलत। परपेंडिकुलर और बेस एंगल के हिसाब से डिफाइन किए जाते हैं। अगर मैं ये एंगल डिफाइन कर दूं तो ये हो जाएगा परपेंडिकुलर, ये हो जाएगा बेस। लेकिन मैक्सिमम टाइम अपन ये एंगल को डिफाइन करते हैं तो आप लोगों को लगता है कि भैया ये सीधा वाला परपेंडिकुलर, नीचे वाला बेस। बात समझ में आई? लेकिन क्या होता है, एंगल के सामने वाला परपेंडिकुलर और एंगल के साथ वाला बेस, याद रहेगा। एंगल डिफाइन करने के, हाँ, लॉन्गेस्ट साइड तो एक ही है, तो हाइपोटेनियस तो आप तुरंत बता सकते हो, एंगल चाहे बताया गया हो या नहीं, बट एंगल के सामने वाला परपेंडिकुलर और एंगल के साथ वाला बेस, याद रहेगा। चलो अब इधर देखो, सिंपल, किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में परपेंडिकुलर और हाइपोटेनियस का जो रेशियो है उसी को बस नाम दे दिया क्या? साइन। क्या नाम दे दिया? साइन। और ये एंगल ऑफ एंगल किसी भी एंगल के लिए होगा ना, ये एंगल चेंज होगा तो इनका रेशियो चेंज हो जाएगा, यस और नो। तो अगर मान लो ये एंगल है ए, तो अपन क्या बोलेंगे? साइन ए की वैल्यू कितनी? पी बाई एच। यही है ट्रिग्नोमेट्री। बात समझ में आई? छह हो गए, sine cos tan cosec sec cot. Base by hypotenuse, base by hypotenuse को बोलते हैं अपन कॉस ए। क्या नाम दे दिए? कॉस।
ठीक है, कोसाइन, एक्चुअल में उसका फुल फॉर्म है कोसाइन, लेकिन शॉर्ट में अपन क्या बोलते हैं, कॉस। तो साइन मतलब क्या, सिंपल राइट एंगल ट्रायंगल में परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस का रेशियो, बस बात समझ में आई। साइन थीटा क्या है, कुछ भी नहीं है, कोई भी एंगल थीटा के लिए उस थीटा के सामने वाली साइड और सबसे बड़ी वाली साइड का रेशियो, उसी को क्या नाम दे दिया, साइन थीटा। बस किसी भी एंगल के साथ वाली साइड और सबसे बड़ी साइड का रेशियो, उसको क्या नाम दे दिया, cos theta, base by hypotenuse. सामने वाली साइड अपॉन नीचे वाली साइड, बेस को क्या नाम दे दिया, tan theta. Tan theta, theta या ए एंगल को डिनोट करते हैं। जैसे आप किसी भी चीज को एक्स वाई जेड से डिनोट करते हैं ना, वैसे एंगल को डिनोट करते हैं थीटा से, ए से, बी से, जिससे भी करना है, तो हो जाएगा पी बाई बी। इन्हीं के रेसिप्रोकल को नाम दिया कोसेक सेक कॉट, हटा दो अभी। बात समझ में आई? तो सिंपल सी बात क्या है, राइट एंगल ट्रायंगल के लिए किसी भी एंगल के रेस्पेक्ट में अपन ने जो साइड्स के रेशियो है उनको नाम दे दिए साइन, कॉस और टेन। साइन, कॉस और टेन। टेन मतलब टेंजेंट, साइन मतलब sine, S I N E, cos मतलब कोसाइन, टेन मतलब टेंजेंट, है ना। चलो अब अपन को मतलब है अभी यहां पर सिर्फ एक का, किसका, कॉस है सिर्फ, और किसी चीज की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब खुद बताओ, अगर मैं ये एंगल चेंज करता जाऊंगा, अगर ये एंगल एकदम छोटा कर दूंगा तो बी और एच लगभग सेम हो जाएंगे। ये एंगल लगभग एकदम जीरो कर दूंगा तो देखो बी और एच लगभग सेम हो जाएंगे, पी अगर जीरो कर दूंगा तो, यस और नो? खड़े हो जाओ, खड़े हो जाओ, खड़े रहो। अगर मैं ये एंगल को छोटा करूंगा एकदम जीरो के बराबर तो पी और बी और एच बराबर हो जाएंगे, यस और नो? तो cos theta, cos theta, cos ये एंगल की अगर मैं बोलूं कॉस जीरो, कॉस जीरो, अब ये एंगल जीरो हो गया तो कॉस जीरो की वैल्यू कितनी हो जाएगी, बी और एच बराबर तो वन, कॉस जीरो की वैल्यू कितनी हो गई, वन। मतलब अगर जीरो डिग्री है कहीं पर तो कॉस थीटा की वैल्यू हमेशा क्या रहेगी, वन, चाहे छोटू ट्रायंगल हो चाहे बड़ू ट्रायंगल हो। बात समझ में आई? अब ऐसे अगर अलग अलग एंगल मान लो 90 कर दूं तो ये P, ये B और ये H, 90 कर दूंगा तो ये एकदम इन्फिनाइट में जाके मिलेंगे, तो मतलब H बहुत बड़ा हो गया, तो कॉस 90 क्या हो जाएगा, B तो फाइनाइट है अपॉन इन्फिनाइट क्या हो जाएगा, जीरो। किसी भी चीज को अगर इन्फिनाइट नंबर से डिवाइड करो तो क्या मिलता है, जीरो। तो कॉस 90 की वैल्यू हमेशा क्या होगी, जीरो। तो फिक्स्ड है ना, वैसे ही बाकी एंगल्स के लिए भी ये डिग्रीज फिक्स्ड हैं जो अपन को रटनी पड़ती है, टेंथ में भी रटनी पड़ेंगी। जैसे अगर 30 डिग्री है तो 30 डिग्री कैसा भी ट्रायंगल दुनिया में कहीं पर भी बनाओ, कॉस 30 की वैल्यू फिक्स्ड होगी। मतलब अगर कहीं पर 30 डिग्री है तो नीचे वाली साइड अपॉन बड़ी वाली साइड का रेशियो हमेशा क्या आएगा, सेम। और उस रेशियो को अपन रट लेते हैं जिसको बोलते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज की वैल्यूज, ठीक है। ये ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज हैं, ये क्या है, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज। अब इन्हीं की वैल्यू रटनी पड़ती है, पूरी की रटनी पड़ती है साइन कॉस टेन, लेकिन अभी आप लोगों को खाली कौन सी रटनी है, कॉस।
कौन सी रटनी है?
कॉस।
कौन सी रटनी है?
कॉस।
तो बैठ जाओ। तो cos zero degree zero, sorry one, cos zero one, cos zero degree one, cos thirty degree root three by two, cos forty five degree one by root two, cos sixty degree one by two, cos ninety degree zero. सिर्फ ये रटनी है। टेंथ में तो बड़ा टेबल होता है, sine cos tan cosec sec cot पूरा, लेकिन सब लिखा हुआ है, सारी ज्ञान की गंगा बह रही है यहाँ से, है ना। मैं खुद को नजर लगाऊंगा, वाह कितनी मेहनत लगी इसको, कुछ प्रमोट किए हो कि नहीं तुम लोग? किसी काम के लिए नहीं तो लोगों को, अपने दोस्तों को दिखाओ, ये देख नोट्स देख, इसको बोलते हैं नोट्स। चलो आगे आगे। हाँ मैं फिर से बता दूं, अगर आपको ये पूरे नोट्स की पीडीएफ अगर आपको चाहिए, अगर आप बाहर से हैं कहीं से, है ना, तो आप मेरे को व्हाट्सएप कर सकते हैं। और अगर आप Surajpur से हैं और आप इसको प्रिंट आउट चाहते हैं, पूरा फुल कलर्ड प्रिंट आउट चाहते हैं, तो आप फ्री ऑफ कॉस्ट आकर के Edu Mansion बिल्डिंग से लेकर के जा सकते हैं यहाँ से, है ना, जो कि Surajpur में केतका रोड में है। आगे, अच्छा मेरा नंबर, अच्छा मेरा नंबर वैसे डिस्क्रिप्शन में होगा, नहीं तो मैं आपको बता दूं, seven zero triple six eight three triple zero, eighty three thousand. चलो आगे, ये वैल्यू रट लिए, root three by two, one by root two, one by two, root three by two, one by root two, one by two. बोलो root three by two,
Root three by two,
one by root two,
one by two, one by two,
one by two, root three by two,
root three by two,
one by root two, one by two.
one by two.
याद हो गया पक्का? चलो अब आते हैं, अगर कोई एक ऑब्जेक्ट है, है ना, मान लो ये, मान लो ये खिलौना है, है ना, पीयूष का छोटे बच्चों का खिलौना है, या पीयूष ने अपने छोटे भाई से खिलौना चुरा लिया है, कोई छोटा भाई? चलो ठीक है, यहाँ धागा बंधा हुआ है, है ना, ठीक है। अब ये धागा को पकड़ के अगर आप यहां से खींचोगे एफ फोर से, तो क्या ये ऐसे यहां उड़ के ऐसे आने लग जाएगा क्या? ये तो ऐसे चलेगा। अरे यहां पर अगर एक खिलौना हो और धागा बांध के मैं ऐसे खींचूंगा तो मेरे पास थोड़ी उड़ के ऐसे आएगा, वो तो नीचे चलेगा ना, जब तक सीधा ना आ जाए फिर ऊपर आएगा।
है ना? हाँ तो अब देखो, अब ये फोर्स लग रहा है इधर, लेकिन चल रहा है इधर, दोनों के बीच में कुछ एंगल है। मैं थीटा डिनोट किया हूं, आप X Y Z A B C जो करना है वो कर लो, ठीक है। मैं, मेरे को आदत है किसी भी एंगल को किससे डिनोट करने की, थीटा। थीटा भी एक सिंबल है, ग्रीक सिंबल है, है ना, तो मैं इससे डिनोट करता हूं। अब देखो मेरे को चाहिए क्या, मेरे को चाहिए ये फोर्स का इधर कितना इफेक्ट आ रहा है वो, क्योंकि सेम डायरेक्शन वाले को मल्टीप्लाई करना है, जिस डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट है उसी डायरेक्शन में कितना फोर्स है उसको मल्टीप्लाई करना है अपन को, यस और नो। चलो तो भैया मैं अगर यहाँ से एक राइट एंगल ट्रायंगल लाइन खींच दूं स्ट्रेट, तो ये राइट एंगल ट्रायंगल बन जाएगा। तो इस एंगल के लिए ये बन जाएगा बेस और ये बन जाएगा हाइपोटेनियस। तो बेस बाई हाइपोटेनियस कितना है, फोर्स एफ, ये किसके बराबर हो जाएगा, cos theta. Base by hypotenuse क्या होता है, कॉस थीटा। तो बेस कितना आ गया, एफ कॉस थीटा। ये आप लोग बोले थे कि डिटेल में, इसीलिए डिटेल में, नहीं तो मैं डायरेक्ट रटा देता एफ एस कॉस थीटा। अगर किसी और एंगल पे लग रहा है तो डायरेक्ट रटते हैं, आपके स्कूल वाले भी डायरेक्ट रटाएंगे एफ एस कॉस थीटा। आया कहां से वो बता रहा हूं मैं, बात समझ में आई? एक्चुअल में होता क्या है, मान लो अगर मेरे को, मैं बोलूं भाई रस्सी से बांध के दो लोग खींचो, एक जन इधर से एक जन इधर से, मैं कहां जाऊंगा? ये मत बोलना बीच से आधा कट के इधर आधा आधा इधर, एक एक हाथ नहीं बांधे, पूरा ही मेरे को बांध दिए और रस्सी से खींच रहे हैं दोनों साइड, तो मैं कहीं बीच में जाऊंगा। तो ये दो फोर्स का इफेक्ट अगर एक जगह आ सकता है तो एक फोर्स को तोड़ भी तो सकते हैं। अरे समझ में आया? अगर मेरे को दस न्यूटन का फोर्स इधर, दस न्यूटन का फोर्स इधर, तो मैं कहीं ऐसे बीच में जाऊंगा, समझ रहे हो? किसी ऑब्जेक्ट को बराबर फोर्स दोनों साइड से लगाओगे तो बीचों बीच आएगा, इमेजिन कर पा रहे हो? तो जब दो फोर्स मिलके एक फोर्स बन सकता है तो एक फोर्स अपने से ज्यादा हिस्सों में टूट सकता है कि नहीं? तो अगर इसमें यहां पर एफ फोर्स लग रहा है तो उसका कुछ इफेक्ट यहां पर होगा, वो कितना होगा, एफ कॉस थीटा। जो मैं कैसे रटाता हूं हमेशा याद रखना, एंगल के पास वाला कॉस थीटा, एंगल के दूर वाला साइन थीटा। ये एफ के दो टुकड़े होंगे, एक यहां पर एफ कॉस थीटा और ऊपर होगा एक एफ साइन थीटा। मैं फिर से बता दे रहा हूं, मैं इतना डेप्थ में इसलिए जा रहा हूं क्योंकि ये छह लोग ने बोला था, ठीक है, नहीं तो डायरेक्ट रटाया जाता है। I know आपके स्कूल में डायरेक्ट रटाया जाएगा, ये सब कुछ नहीं कराया जाएगा, direct F S cos theta, cos theta की वैल्यू ये होती है, रट लो बस, ठीक है। तो जब मैं आपको बता रहा हूं कि भैया जब दो फोर्स मिलके एक फोर्स बन सकता है तो एक फोर्स को दो में तोड़ भी सकते हैं, और हमेशा ऐसे ही तोड़ते हैं, पूरा इलेवेंथ पूरा ट्वेल्थ करोड़ों बार कमाएगा। एंगल के पास वाला कॉस थीटा, एंगल के दूर वाला साइन थीटा, याद रहेगा। तो एंगल के पास तोड़ोगे तो कितना आएगा, कॉस थीटा, और दूर वाला साइन थीटा। तो अब अपन को क्या इसको और इसको मल्टीप्लाई करना है? नहीं, इसका वर्क डन कितना हो जाएगा, जीरो।
अरे परपेंडिकुलर का वर्क डन कितना हो जाएगा? और सेम डायरेक्शन वाले का मल्टीप्लाई। तो अब देखो वर्क डन कितना आ जाएगा, वर्क डन आ जाएगा फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। फोर्स कितना, F cos theta into displacement. इसको ऐसे लिख सकता हूँ एफ एस कॉस थीटा, और ये डायरेक्ट रटाया जाएगा आपको स्कूल में, direct F S cos theta. अगर किसी भी एंगल पे, अगर फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच अगर कोई एंगल है तो वर्क डन क्या हो जाएगा, एफ एस कॉस थीटा, और कॉस थीटा की वैल्यू ये रही सामने, ये तो रटनी है। क्लियर? आगे बढ़े, पक्का सब लिखा हुआ है ना यहाँ पर, Sourabh Sir के नोट्स में सब कुछ लिखा हुआ है। अभी मैं इसको कहीं पर डाल नहीं सकता, नहीं तो बाद में ऐसा है कि अमेज़न वगैरह में डालेंगे क्या। हाँ कवर मेरा फाड़ के फेंक दी कवर। वैसे अभी इसमें previous year question, previous year तो क्या तुम लोग के मतलब इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, एनसीईआरटी के सॉल्यूशंस और एमसीक्यूज, ये सब जब डाल दूँगा ना तब फिर मैं इस बुक को थोड़ा कहीं डालूँगा अमेज़न वगैरह में भी, देखते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। वर्क डन खत्म, एनर्जी में आते हैं। Work is done, energy, energy इधर देखो, इधर एनर्जी क्या है? मैं थोड़ी एनर्जी वेस्ट करना चाह रहा हूं। एनर्जी क्या है? What is energy? जब आप एकदम दिन भर पढ़ाई लिखाई करके थक जाते हैं, कॉमेडी कर रहा हूं, है ना, जब आप दिन भर पढ़ाई लिखाई करके थक जाते हैं, लास्ट में आपके अंदर काम करने की हिम्मत नहीं रहती है, है ना, तो उस समय आपके अंदर क्या बोलोगे आप? एनर्जी नहीं है, मेरे अंदर तो एनर्जी नहीं है, बोलते हो कि भैया आप काम नहीं कर सकते, अब आपके अंदर एनर्जी नहीं है। तो एनर्जी क्या है? आज अभी मेरे अंदर एनर्जी है जिसके कारण मैं गला फाड़ फाड़ के तुम लोगों को पढ़ा रहा हूँ, वो अलग बात है, खाली एक परसेंट तुम्हारे दिमाग के अंदर जा रहा है, है ना। तो अभी हाँ मैं इतना गला फाड़ फाड़ के तुम लोगों को पढ़ा रहा हूँ, क्यों? क्योंकि मेरे अंदर एनर्जी है, नहीं होती तो पढ़ा रहता यहाँ जमीन में, है ना, ठीक है। तो अब एनर्जी है तो मैं पढ़ा पा रहा हूँ तुम लोगों को, मैं बोल पा रहा हूँ, कुछ कर पा रहा हूँ। तो ability to do work, work करने की जो एबिलिटी है उसको अपन क्या बोल रहे हैं? एनर्जी। सिंपल सी डेफिनेशन है, बचपन से यही पढ़ते आ रहे हो, कोई चेंज नहीं होगा, ट्वेल्थ में भी यही रहेगा, इलेवेंथ में भी यही रहेगा। क्या रहेगा?
What is energy?
Ability to do work.
What is energy?
Ability to do work.
याद रहेगा, याद रहेगा। चलो अब वर्क जो है वही कन्वर्ट हो रहा है एनर्जी में, एनर्जी जो है वही कन्वर्ट हो रहा है वर्क में। तो एनर्जी की भी ऐसा यूनिट क्या होगी, क्या होगी?
Joule.
तुम क्यों ती, तीन बार बोलने पे तुम्हारी आवाज तेज होती है? पहली बार मैं ऐसे जोश में नहीं बोल सकता एकदम जूल्स। दूसरा सवाल पूछूँगा अब। चलो, एंड एनर्जी स्केलर और वेक्टर? क्या बात है, ऐसी एनर्जी हो तो टीचर का जोश डबल हो जाता है, और नहीं तो मूर्ति जैसे बैठे रहोगे ना तो धीरे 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 एकदम पढ़ाने का मन, ये लिख लो हो गया खत्म चैप्टर। होता है कि नहीं? आपके स्कूल में भी अगर आपको लगता है ना कि भाई कोई टीचर इतना एनर्जी के साथ नहीं पढ़ा रहा, आप ऐसे रिस्पॉन्स करके देखो जैसा अभी किए थे ना, देखो टीचर के अंदर का चेंज, तुम बोलोगे अरे क्या हो गया। तुरंत नहीं, थोड़ा इफेक्ट आने में थोड़ा समय लगेगा, बट आप इतना तेज तेज रेस्पॉन्स करना चालू करोगे ना, टीचर के अंदर का जोश दस गुना बढ़ जाएगा। जो टीचर तुमको सबसे बोरिंग लगता है वो सबसे अच्छा लगने लग जाएगा, लगेगा आ, आज तक तो कुछ नहीं समझ में आ रहा था, आज कैसे समझ में आने लग गया सब। तो it's all depends on student. एक टीचर को अच्छा टीचर बनाने के पीछे भी स्टूडेंट होते हैं और बुरा बनाने के पीछे भी स्टूडेंट्स ही होते हैं। मूर्ति जैसे बैठे रहेंगे, सामने वाले को समझ ही में नहीं आ रहा एक्सप्रेशन, कुछ जा रहा है कि नहीं जा रहा है दिमाग के अंदर। हाँ चलो, वैसे आज के इस वीडियो से कट कट के थोड़ा से रील्स बनाए जा सकते हैं, ये काम मैं तुम्हें दूँगा। <laughs> चलो, तो energy is a scalar quantity, quantity, ठीक है। चलो याद रहेगा, energy can be converted into work, work can be converted into energy, energy is a scalar quantity, SI unit is joule. याद रहेगा पक्का हंड्रेड परसेंट। आगे बढ़े। Gravitation, it is a force in which two bodies attract, one is earth, second is object. ये मैं नहीं लिखवाया हूँ,
नहीं मेरी मैम ने लिखवाई थी। वो लिखो।
हाँ, वही मैं बोल रहा हूँ, ये पाप का भागीदार मेरे को मत बनाना।
गलत डेफिनेशन है ना।
चलो हाँ, अब आता है नेक्स्ट कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। क्या आता है? कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। लेकिन उसके आगे बढ़ने से पहले ना मैं सोच रहा हूँ तुम लोग उससे कुछ दो चार सवाल कराए जाए, रफ कॉपी निकलवाई जाए क्या, कि चलो आज थ्योरी थ्योरी पढ़ लेते हैं, कल क्वेश्चंस करेंगे, है ना।
हाँ इस थ्योरी थ्योरी पढ़ लेते हैं। माया बस बैठ के रामायण देख रहे हैं, हाँ रामायण महाभारत सुन रहे हैं, मजा आ रहा है। चलो अब conservation of energy, simple simple सी बात है, एनर्जी भगवान है। अरे मतलब भगवान क्या है?
भगवान
जिसे देखा नहीं जा सकता, जिसे ना बनाया जा सकता है, ना कभी डिस्ट्रॉय किया जा सकता है, जो हमेशा से है, हमेशा रहेंगे अनंत काल तक। एनर्जी भी वही है, जिसे देखा, जो हमेशा से है, हमेशा ना बनाया जा सकता है ना, energy can neither be created nor be destroyed. और इसी को बोलते हैं conservation of,
energy.
Conservation of energy. Energy can neither be created nor be destroyed. ना तो क्रिएट किया जा सकता है, ना ही डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। तो एनर्जी को ना ही बनाया जा सकता है, ना ही डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। कृष्ण जी बोल रहे हैं, है ना, नोट्स में, ठीक है, नहीं दिखेगा इसमें। आगे एनर्जी कैन नाइदर, कोई भी अगर आपको पूछे, देखो कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी अलग है और कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी आगे आएगा वो अलग है। कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी आएगा तीन चार नंबर का और कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी आएगा एक नंबर का, दोनों में तो इसमें क्या लिखना है, energy can neither be created nor be destroyed, एक नंबर काफी नहीं है, इसे दो लाइन लिखने के लिए एक नंबर काफी नहीं है बोलती है।
दो तीन
वेरी गुड वेरी गुड, ठीक है। तो कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी क्या है कि ना तो एनर्जी को बनाया जा सकता है ना ही डिस्ट्रॉय किया जा सकता है, और इसी को बोलते हैं conservation of energy. Energy can neither be created nor be,
Destroy.
पूरा।
Energy can neither be created nor be destroyed.
चलो अब डिफरेंट टाइप्स ऑफ एनर्जी बताओ जल्दी से एक एक। हाँ, एक type of energy, Magnetic energy, sound energy, potential energy, kinetic energy,
magnetic energy.
Mechanical
वो दोनों का समी मैकेनिकल एनर्जी होता है। Chemical energy, light energy, heat energy, chemical energy, electrical energy, wind energy, water energy, हजारों टाइप की एनर्जी होती है। बात समझ में आ रहा है? अरे समझ में आ रहा है क्या? अलग अलग टाइप की एनर्जीज हैं, वो सारा यहाँ पर टॉपिक आपका लिखा हुआ है। इन सब में से अपन को पढ़ना है मैकेनिकल एनर्जी। मैकेनिकल एनर्जी मतलब क्या? पोटेंशियल प्लस काइनेटिक, ठीक है। तो अपन को क्या पढ़ना है? देखो मैं फिर से बता रहा हूं, मेरे बोर्ड वर्क में मत जाना। मैं इस वक्त बोर्ड वर्क अच्छे से इसलिए नहीं कर रहा हूं क्योंकि ये मेहनत मैंने ऑलरेडी करके दे रखी है, तो कोई चांस नहीं है भैया दोबारा करने का। इतने सुंदर नोट्स बने हुए हैं। चलो अब।
चलो इधर देखो, इधर mechanical energy, potential energy plus kinetic energy को बोलते हैं मैकेनिकल एनर्जी। काइनेटिक एनर्जी बाद में पढ़ेंगे, पहले पढ़ेंगे पोटेंशियल एनर्जी। क्या पढ़ेंगे?
Potential energy.
हाँ इधर सुनो, पूरा कंसंट्रेशन के साथ सुनना, अगर नहीं समझ में आया तो दोबारा बताऊंगा, है ना, ठीक है। तो इधर देखो, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट, हाँ कोई अगर ऐसा टॉपिक पढ़ा रहा होता जो तुम्हारे सिलेबस में नहीं होता तो फिर मैं बोलता नहीं समझ में आएगा तो भूल जाओ, बट ये तुम्हारे सिलेबस में है, नहीं भी समझ में आएगा तो दोबारा बताना पड़ेगा, है ना। चलो, तो पोटेंशियल एनर्जी। अब पोटेंशियल एनर्जी पढ़ने से पहले अपन को पढ़ना पड़ेगा conservative and non conservative force. क्या पढ़ना पड़ेगा?
Conservative and non-conservative force.
Very good, spelling सही लिखा हूं? पीपीटी के चक्कर में तो रिकॉर्ड ही नहीं हो, मतलब हो पाता कि मैं पहले पीपीटी बनाऊं, ये भी ठीक है, क्यों? बस पीपीटी में थोड़ी इमेजेस आ जाती थोड़ी सी, है ना, प्रद्युमन आ जाता है ना, कृष्ण जी आ जाते, थोड़ा सा डोरेमोन वगैरह आ जाता कहीं पर। चलो वो बुक बंद कर दो ना भैया,
फट जाएगा।
मेरी बुक आपके पास है।
नाम लिख रखे हो ना अपना अपना।
दो ही बचे हुए हैं।
चलो, conservative and non conservative force, simple से समझ में आ रहा है। इधर देखो भाई साहब, नोट्स दे रखा हूं, कंसंट्रेट करो कि अभी जो पढ़ रहे हो बैठते जाए दिमाग में। एग्जाम्पल भी दे चुका हूं मैं तुम लोगों को, अपने भाई का दिया हूं ना, कि पढ़ाई करते समय इतना कंसंट्रेशन के साथ करो कि भाई बाकी टाइम फ्री, खेलो कूदो ऐश करो एकदम, बैठ के तारक मेहता का उल्टा चश्मा देखो, वो यही करता है दिन रात, और बिना पढ़े सीए बन जाओ। हाँ अरे भाई, बट जब वो पढ़ाई करता है, जब वो लेक्चर्स देखता है, उसका कंसंट्रेशन इस लेवल पे होता है ना कि भाई आज का पढ़ाई हुआ भाई कभी पूछ लो बता दूंगा।
आगे बढ़ते हैं। कंजर्वेटिव फोर्स, नाम से समझ में आ रहा है कि कुछ कंजर्व है, कुछ वेस्ट। तो कंजर्वेटिव फोर्स ऐसे फोर्सेस हैं जिसमें एनर्जी वेस्ट नहीं होती है।
नहीं।
हाँ तेज। चलो अब देखो कंजर्वेटिव फोर्स क्या है, ऐसे फोर्स जिसमें एनर्जी वेस्ट नहीं होती है, लेकिन इसकी ये डेफिनेशन नहीं है। डिफाइन अपन इसको किस तरीके से करते हैं, कंजर्वेटिव फोर्स ऐसे फोर्स हैं जिसमें work done does not depends on path, और यहाँ क्या लिखेंगे, work done depends on path. अब देखो ध्यान से सुनना, पूरा समझने की कोशिश करना, है ना, इस उसमें मत रहना कि नहीं समझ में आएगा तो क्या हो गया, आज तो कम बच्चे हैं सर तो दोबारा पढ़ाएँगे ही, रिकॉर्ड क्यों कर रहा हूँ, है ना, ठीक है। इधर देखो कंजर्वेटिव फोर्स का डेफिनेशन वैसे तो है, कंजर्वेटिव फोर्स में एनर्जी वेस्ट नहीं होती, वेस्ट बोल रहा हूँ क्योंकि एनर्जी तो डिस्ट्रॉय के किसी भी केस में नहीं होगी। अरे अभी तो पढ़े conservation of energy, energy can neither be created nor be destroyed. Destroyed होना और वेस्ट होना अंतर है। मैं बता दूँ वेस्ट क्या होता है, पहले वो समझा देता हूँ। एनर्जी वेस्ट क्या होती है वो पहले मान लो पेट्रोल जो है वो उसके अंदर की जो भी एनर्जी वो आपके काम की है, केमिकल एनर्जी, वो एक बार बर्न हो गई, धुआँ निकल गया, हीट निकल गया, वो काम की है, तो यूजफुल फॉर्म से नॉन यूजफुल फॉर्म में चली गई तो उसको बोलेंगे वेस्ट हो गई। अब अब वो यूज नहीं हो सकती ना, तो वेस्ट होना अलग चीज है और डिस्ट्रॉय होना अलग। एनर्जी डिस्ट्रॉय नहीं हो सकती लेकिन वेस्ट तो हो सकती है। अब मान लो इस रूम में कोई है ही नहीं और एसी चालू है रात भर, जो हो चुका है चार पाँच बार, दूसरे दिन सुबह आता हूँ मैं, रात भर एसी चालू थी, तो एनर्जी वेस्ट तो हो सकती है ना। तो एनर्जी वेस्ट होना और एनर्जी डिस्ट्रॉय होने में बहुत अंतर है, याद रहेगा ये, ठीक है। तो कंजर्वेटिव फोर्स जिसमें एनर्जी वेस्ट नहीं होती, नॉन कंजर्वेटिव फोर्स जिसमें एनर्जी वेस्ट हो जाती है, फ्रिक्शन, ठीक है। आगे अब कंजर्वेटिव फोर्स का डेफिनेशन क्या है, conservative forces are the forces in which work done, work done does not depends on path. मतलब कि जैसे ग्रेविटेशनल फोर्स, ग्रेविटेशनल का फोर्स, धरती माता का फोर्स क्या है, कंजर्वेटिव फोर्स। एग्जांपल लिख देता हूँ पहले, फिर समझाऊँगा, पूरी फीलिंग दिलाऊँगा, डोंट वरी। धरती माता का फोर्स, इसका एग्जांपल है फ्रिक्शन। अब देखो इधर, इधर देखो, अब धरती माता का ग्रेविटेशनल जो फोर्स है वो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में है और फिक्स्ड है, कांस्टेंट है। अब धरती माता का अगर मैं वर्क डन की बात करूं, ये एक ऑब्जेक्ट है, इस ऑब्जेक्ट को मैं यहां से यहां लेके जाऊं तो धरती माता का वर्क डन कितना, फोर्स कितना लगा रही है धरती माता, एमजी कितना फोर्स लगा रही है, और डिस्प्लेसमेंट कितना, एस, तो एमजी इंटू एस।
mg।
मैं इसको ऊ, ऐसे करके लेके जाऊं तब भी धरती माता का फोर्स एमजी और डिस्प्लेसमेंट एस। तो पाथ के ऊपर डिपेंड किया क्या धरती माता का वर्क डन? तो धरती माता का वर्क डन क्या है, conservative. Work done does not depend on the path. Path के ऊपर डिपेंड नहीं कर रहा है कि भैया आप कहां से लेके गए, बस इनिशियल और फाइनल पोजीशन के ऊपर डिपेंड कर रहा है। बात समझ में आई? तो ऐसे फोर्सेस को बोलेंगे कंजर्वेटिव फोर्स, जो नींद में भी आप लोगों को रट लेना है। एग्जांपल मैग्नेटिक फोर्स, बुक फिर तुम खोल रखे हो, मैं आज कंप्लेन करूंगा ना, एकदम आंखों में आंखें डाल के झूठ बोलती है लड़की। हाँ तो ओपन तो है, रुको नहीं मैं आज कंप्लेन करूंगा, रुको। मैग्नेटिक, इलेक्ट्रिक, अच्छा धरती माता को तो भूल ही गए, ग्रेविटेशनल, और बताओ स्प्रिंग, और कोई भी कांस्टेंट स्प्रिंग, कोई भी स्प्रिंग है, स्प्रिंग का जो फोर्स होगा वो कैसा होगा, कंजर्वेटिव। कैसा होगा, कंजर्वेटिव। नींद में भी याद होने चाहिए होंगे। कंजर्वेटिव फोर्सेस के एग्जांपल, धरती माता का फोर्स, चुंबक का फोर्स, इलेक्ट्रिक का फोर्स और स्प्रिंग का फोर्स, और कोई भी कांस्टेंट फोर्स जिसकी डायरेक्शन भी कांस्टेंट हो, मैग्नीट्यूड भी कांस्टेंट हो। उसके अलावा भी एक और होता है जो आप ग्यारहवीं में पढ़ोगे, अभी पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। क्यों उठाया था? अच्छा, नॉन कंजर्वेटिव फोर्स जो पाथ के ऊपर डिपेंड करे। अब मैं भाई सिंपल सा अपना शूज को यहां से यहां लेके जाऊंगा तो कम हीट प्रोड्यूस हुई, बट इसी को यहां से वहां ले जाने के लिए बहुत ज्यादा एनर्जी वेस्ट हुई। अरे हीट साउंड में एनर्जी वेस्ट हुई और मेरा जो वर्क डन है वो चेंज हो गया। जब डायरेक्ट लेके जाना था तो बहुत कम काम करना पड़ा, लेकिन जब घुमा फिरा के लेके जाना पड़ा तो वर्क डन ज्यादा हो गया। तो वर्क डन पाथ के ऊपर डिपेंड कर रहा है, क्योंकि फ्रिक्शन का जो फोर्स है वो कांस्टेंट। मैं इधर जा रहा हूं तो इधर लगेगा, मैं इधर जाऊंगा तो इधर लगेगा, डायरेक्शन फिक्स है क्या फ्रिक्शन की? नहीं, तो वो ऐड होते गई। जैसे मान लो मैं ऑब्जेक्ट को ऐसे इस पाथ से लेके गया, तो जब मैं यहां से यहां लेके गया तो फ्रिक्शन यहां लगा, फिर जब मैं यहां से यहां लेके गया तो यहां, तो पूरा ऐड होते गया, पूरे पाथ का ऐड। जितना बड़ा पाथ होगा उतना ज्यादा फ्रिक्शन होगा। तो फ्रिक्शन क्या है? नॉन कंजर्वेटिव फोर्स, क्योंकि उसमें जो वर्क डन है वो डिपेंड कर रहा है किसके ऊपर? पाथ के ऊपर। आज के बाद अगर आपसे कोई पूछे what is conservative and non conservative force, बता पाओगे? Conservative force in which work done does not depends on path, non conservative force in which work done depends on path. दोनों के एग्जांपल, इसका एग्जांपल मैग्नेटिक, इलेक्ट्रिक, ग्रेविटेशनल और स्प्रिंग, और उसका एग्जांपल
Friction.
नीचे थे वहाँ से।
अच्छा टी शर्ट ठीक है, चलो तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे आपसे अगली क्लास में। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, देखते रहिए Sourabh Sir की क्लास। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।